गुड मॉर्निंग क्लास, कैसे हैं आप लोग, क्या हाल चाल? तो हम लोग बात शुरू करने जा रहे हैं अपने लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट की सेकंड क्लास पर। और इससे पहले आप लोगों को फर्स्ट वाली जो क्लास है, फर्स्ट वाला जो पार्ट है वो जरूर देख लेना चाहिए, उसके बाद ही आगे के पॉइंट्स जो हैं अपने को पढ़ना चाहिए, बराबर। चलिए, तो हमारा सेकंड वाला क्लास जो है वो आज हम स्टार्ट करते हैं फटाफट से। और अगला हेडिंग जो आपको देखने को मिल रहा है, पहले सेगमेंट में हमने फोर सेक्शंस, फाइव सेक्शंस के ऊपर बात कर ली। नाउ अभी अपने पास में है incorporation of limited liability partnership. चलिए जी, अब जैसा आपको मैंने कल ही कह दिया था कि 11 से लगा करके 17 सेक्शन का हमारा ये सेकंड पार्ट जो है, मतलब सेकंड जो आप पढ़ेंगे घर पे भी तो, और यहाँ पे जो मैं समझाऊंगा अभी वो रहने वाला है, ठीक है। अब सर इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस क्या होगा, इसके लिए एक बढ़िया काम यहां से आप लोग मेरे साथ में देखेंगे कि इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस के आपको यहां पे दे रखे हैं कुछ स्टेप्स, बराबर। देखिएगा जहां सेक्शन 17 आपका खत्म होता है उसके बाद में आपको कुछ स्टेप्स दे करके रखे हुए हैं और उन्हीं के बेस पर अपने को ये प्रोसेस जो है वो तैयार करना है। और इस बार सेक्शन का सीक्वेंस जो है वो अपन लोग थोड़ा चेंज करेंगे, है ना। ऐसा नहीं है कि पहले अपन 12 ही पढ़ेंगे, फिर 11 या 12, फिर 13, फिर 14। जहां जिस सेक्शन की जरूरत अपने को पड़ रही है इस पूरे प्रोसेस में, हम वहां पे वो सेक्शन काम में लेने वाले हैं। तो सबसे पहले नंबर पे हमारे पास में आ गया स्टेप टू इनकॉर्पोरेट एलएलपी में पहला काम, जैसे आपको कंपनी का भी याद अगर है तो ये बहुत आराम से याद होगा, नेम रिजर्वेशन हमको करना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले मैं यहां से पढ़ता हूं। The first step to incorporate LLP is reservation of name of LLP, है ना, नेम रिजर्व करना पड़ेगा। और इसके लिए एप्लीकेशन ई फॉर्म नंबर 1 में जाएगी for ascertaining availability and reservation of name of LLP, E form number 1 हमारे लिए एक चीज निकल करके आ गई। अब बढ़िया चीज आप समझो कि नेम रिजर्वेशन के लिए हमको यहां पे अलग से एक सेक्शन जो है वो समझाया गया है और वो सेक्शन हमारा हो गया, आइए आइए आइए, ये देखिए किधर गया नेम रिजर्वेशन का हमारा जो सेक्शन नंबर आप मेरे साथ में पढ़ेंगे 16 वाला, 15 वाला भी नहीं, देखिएगा 15 वाला भी नेम का सेक्शन है, लेकिन अभी मैं जैसा बताता जा रहा हूं उसको फॉलो करिएगा। हम लोग यहां पे पहले बात करेंगे सेक्शन नंबर 16 पर, 16 पर, जो हो गया हमारा स्टेप नंबर 1, है ना। ये वन स्टेप में जब भी आप याद करोगे इस इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस को, तो सबसे पहले नेम रिजर्वेशन और उसमें आपको लेना है सेक्शन नंबर 16 यानी 16। देखो क्या लिखा है, a person may apply in such form. अब सच फॉर्म अभी अभी आपने पढ़ लिया कि वो फॉर्म है ई फॉर्म नंबर 1, ये पॉइंट मैंने वहां से ले लिया है ना। तो person may apply in E form number 1 and manner जो भी accompanied by such fees, but obviously कुछ फीस भी पे करना पड़ेगा, as may be prescribe to the ROC for reservation of the name set out in the application as.
अब बहुत क्लियर कट है कि जो भी लोग ये एलएलपी ओपन करना चाह रहे हैं, they have to apply to ROC for name reservation in e form number 1, ठीक है। और इसमें दो चीजों के लिए एप्लीकेशन काम में आएगी। पहला हो गया the name of a propose LLP, आप उसका जो नया नाम रखना चाह रहे हैं। अच्छा, ये फॉर्म अगर पहले से नाम रखा हुआ है और चेंज आप करना चाह रहे हैं तो भी काम आ जाएगा यही वाला फॉर्म। तो इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस में ये बी वाला पॉइंट लिखना आपके लिए जरूरी नहीं है, बराबर, क्योंकि ये जो बी वाला पॉइंट है ये तब काम आएगा जो हम आगे पढ़ेंगे जब 15 और 17 वाले सेक्शन पे बात करेंगे नेम चेंज की। लेकिन नेम चेंज होगा एलएलपी बनने के बाद, तो पहले एलएलपी को बनने तो दीजिए। तो पहला step, person have to apply to ROC for reservation of name in form number E form number 1, बराबर, एकदम आसान सी बात है। और upon receipt of application and on payment of prescribed fees the registrar, देखिएगा, may if it is satisfy reserve the name. अपने काम की चीज यहाँ है, 3 month from the date of intimation by the registrar. तो जैसे आपने कंपनी के अंदर नेम रिजर्वेशन पढ़ा था 20 डेज वाला जो अपना कंसेप्ट था, यहाँ पे आपके लिए नाम रिजर्व रहेगा पूरे 3 महीने के लिए, 90 डेज अप्रोक्स आप बोल सकते हो, लेकिन लिखना 3 मंथ्स ज्यादा है क्योंकि वहाँ पे 3 मंथ्स ही लिखा हुआ है, डेज में तो फिर भी ऊपर नीचे हो सकता है। तो name for a period of 3 month आपके लिए रिजर्व रहेगा। तो अगर एग्जाम में आ जाता है भाई इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस समझाइए, तो your first step is name reservation, और उसमें जितना मैटर आपको अभी मैंने बताया उतना आपको लिखना है, है ना। They have to apply in e form number 1 to the ROC with prescribed fees for registration of name, reservation of name. And reservation of name का टाइम पीरियड कितना रहेगा, 60 days from the date of intimation by the registrar. Clear matter, कोई टेंशन नहीं। तो पहला आपको स्टेप ये लेना है सेक्शन नंबर 16। चलिए जी, तो इसका मतलब मैं यहाँ पे भी लिख देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से ध्यान में रहे कि यहाँ आपको सेक्शन नंबर 16 जो है वो लगा देना चाहिए। अब सेकंड स्टेप आता है इनकॉर्पोरेट एलएलपी का। ये देखिए सर, यहाँ पे क्या करना है, देखो, after reserving a name user has to file, यहाँ अपने पास में आ गया e form number 2 for incorporating a new limited liability partnership. तो हमने कहा सर ये ई फॉर्म नंबर 2 में अब अपने को क्या देना है, अभी आपको बताने जा रहा हूँ मैं। E form number 2 contains the detail of LLP propose to be incorporated, partners का डिटेल, डीपी का डिटेल, डेजिग्नेटेड पार्टनर्स का, and consent of all partner, designated partner to act as partner as well as designated partner. तो ई फॉर्म नंबर 2 में अपने को इस बार एप्लीकेशन देना है कि सर हमने नाम तो रिजर्व कर लिया है, नाउ अभी आप हमको रजिस्टर्ड करिए एज एलएलपी, प्लस साथ में हमको सारा कुछ डिटेल जो भी एलएलपी का है, पार्टनर और डीपी हमारे जो हैं वो सब हैं, उन सब का डिटेल भी अपने को यहाँ पे इनको दे देना चाहिए। ये सिंपल सा आप लोग यहाँ पे ध्यान रखने वाला है, बराबर, सिंपल सी बात हो गई। नाउ अभी सर ये इतना ही लिखना है, नहीं, मैं आपको सेक्शंस बताता जा रहा हूँ। तो सेक्शन नंबर 16 अपने नाम का ले लिया। अब इसके लिए अपने को जो सेक्शन यूज करना रहेगा वो आप मेरे साथ यहाँ से दिखेंगे, ये हमारा हो गया सेक्शन नंबर 11 इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट। तो सेकंड स्टेप में अपने को ये लेना है इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट, और देखें कि इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट जो है वो किस तरह की चीजों के ऊपर जो है वो बात कर रहा है। For a LLP to be incorporated, two or more person associated for carrying on lawful business, हमको पता ही है, with a view to profit shall subscribe their name to incorporation document. इसका मतलब इस सेकंड वाले पॉइंट में अपने को एक इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट जो है वो अटैच करना है। ई फॉर्म नंबर 2 की जो हम बात कर रहे थे उसमें अटैच होगा इनकॉर्पोरेशन वाला हमारा डॉक्यूमेंट, बराबर। अब हमने कहा सर इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट के कंटेंट्स क्या होंगे, अभी आपसे मैं बात करने जा रहा हूं, लेकिन पहले इसके बाकी का जो मैटर है वो आप चेक करो। और इस मैटर के अंदर अपन इस तरह से इसको लेते हैं, the incorporation document shall be laid in such manner and with such fees as may be prescribed with the registrar of the state in which the registered office of LLP is to be situated. ये यहां पे अपने को सीधा सीधा सा इन्होंने दे करके रखा है, बराबर। तो अब इस पॉइंट का हमारा मीनिंग क्या हो गया, इस चीज को आप समझें। हमने कहा एक इनकॉर्पोरेशन नेम रिजर्वेशन के बाद में आपको एक इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट बनाना है और उस इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट को आपको सिंपली जिस स्टेट में आपका रजिस्टर्ड ऑफिस है वहां पे आपको इसको सेंड कर देना चाहिए, बराबर। बहुत क्लियर है। तो पहला सवाल, सर ये इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में क्या आएगा, तो वो आप लोग, सर ये सी पॉइंट आपने नहीं पढ़ा, सी पॉइंट के लिए रुक जाइए, पहले इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट को मेरे साथ में पढ़िए। इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट होगा in a form as may be prescribe, और इसी के लिए हमारे पास में फॉर्म नंबर आ चुका था ई फॉर्म नंबर 2, 1 था नेम के लिए, 2 हमारा इसके लिए हो गया, बराबर। State the name of LLP, बराबर, बहुत सिंपल हो गया। स्टेट the मतलब एलएलपी का नाम आप यहां पे बताएंगे। तीसरे नंबर पे आप बिजनेस बताएंगे, ये देखिए नेम बताइए, इसमें बिजनेस बताइए, अपने रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस बताइए, फिर जो भी पर्सन एज ए पार्टनर बनने वाले हैं उनके नेम और एड्रेस बताइए, जो भी पार्टनर्स डेजिग्नेटेड पार्टनर बनने वाले हैं उनका भी नेम और एड्रेस यहां पे बताइए, और कोई भी इंफॉर्मेशन जो प्रिस्क्राइब हो वो अपने को देनी है। लाइक पार्टनरशिप डीड जो अपन बनाते थे ना, बिल्कुल वैसी ही चीजें जो है वो अपने को यहाँ पर सिंपली दे देनी चाहिए। ये इसका सीधा सीधा सा अपना फंडा हो गया जो आप लोगों को ध्यान में रखना चाहिए था, बराबर। तो बहुत क्लियर कट मैटर है, अच्छे से इस पॉइंट को दिमाग के अंदर रखें। सेकंड स्टेप पे हमको एक इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट बना देना है जिसमें ये सारी इंफॉर्मेशन हमको डाल करके आरओसी को सेंड करना है, बराबर। एकदम आसान, कोई टेंशन नहीं। हाँ, ये भी देख लें, if a person makes a statement as discuss above which is, अब ये जो ऊपर इंफॉर्मेशन आपने दिया, अच्छा ये आ, एक तरह से इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस का पार्ट नहीं है। आपको याद हो तो कंपनीज एक्ट में अपन सेक्शन नंबर 7 पढ़ा करते थे, जहां आपने फॉल्स स्टेटमेंट दिया तो कुछ पेनल्टी थी इनकॉर्पोरेशन के टाइम पे, सेम वैसा ही है। If a person makes a false statement, अगर इसमें कुछ झूठ बोला, नोज टू बी फॉल्स, जो उसको पता था कि झूठ है, या does not believe it to be true, या तो झूठ बोला या उसको पता था कि जो बता रहा है वो सब गलत है, तो पनिशेबल हो जाएगा। पनिशमेंट हमेशा की तरह आप लोग देख लेंगे, इम्प्रिजनमेंट रहेगा टू इयर्स का हो सकता है, एंड साथ में फाइन भी कंपलसरी है, एंड लगा हुआ है, मिनिमम टेन थाउजेंड से लेके मैक्सिमम फाइव लाख तक का फाइन है। ये तो कॉमन बात हो गई कि कोई भी चीज अगर आपने झूठ वहाँ पे बोली तो ये पेनल्टी इसके अंदर अपनी लगने वाली है। चलिए जी, मैं आता हूँ वापस से यहाँ पे। अब इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट के अलावा आपको एक स्टेटमेंट यहाँ पे और फाइल करना पड़ेगा, वैसा ही स्टेटमेंट जो कंपनीज एक्ट में प्रोफेशनल्स लोगों का डिक्लेरेशन होता था कि all requirements of act related with incorporation have been complied, वही चीज अपने को इधर भी देना पड़ेगा। देखो क्या लिखा है, there shall be filed, statement to be filed, there shall be filed along with incorporation document statement in the prescribed form. तो इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट जो आपने पॉइंट नंबर हाँ, फर्स्ट के ए बी और उसके बाद सेकंड से पढ़ा, बराबर, उसके साथ में ये एक और स्टेटमेंट आपको अटैच करना पड़ेगा, made by either an advocate or CS or CA or cost accountant who is engaged in the formation of LLP, वही लाइन जो कंपनीज एक्ट में आपने पढ़ी है, बराबर, and by anyone who subscribe his name in the incorporation document, यानी कोई भी पार्टनर, बराबर। यहाँ पे इस पूरे का सिंपल मतलब हो गया कोई भी एक पार्टनर जो है वो यहाँ साथ में मिलकर डिक्लेयर करेगा। डिक्लेरेशन अपनी वही पुरानी वाली, all the requirement of this act and the rules made thereunder have been complied with in respect of incorporation and matter necessary and incidental thereto. Simple. तो ये सेक्शन का समरी आपको क्या कहता है, आइए मेरे साथ में वापस प्रोसेस पर चलिए जी। हम प्रोसेस पे पहुँच गए और हमने कहा सर प्रोसेस का पहला पार्ट नेम रिजर्व हो गया। नेम रिजर्व करने के बाद ई फॉर्म नंबर टू यानी सेकंड स्टेप में आपको एक सेक्शन फॉलो करना है और उस सेक्शन नंबर इलेवन से क्या उठाना है आपको, यहाँ आपका सेक्शन जो फॉलो हो जाएगा वो हो गया सेक्शन नंबर इलेवन, बराबर, क्लियर कट मैटर है। अब सेक्शन इलेवन में क्या फॉलो होगा वो चीज मेरे साथ में आप देखें, दो डॉक्यूमेंट्स अपने को भेजना, आपको याद है ना वहाँ पे भी अपन डॉक्यूमेंट भेजते थे, मेमोरेंडम आर्टिकल और दूसरे, <clears throat> ऐसे ही यहाँ पे भी आपको दो डॉक्यूमेंट्स जो है वो सेंड करने हैं। एक डॉक्यूमेंट का नाम हो जाएगा इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट, बराबर, और सेकंड नंबर पे इसके साथ आपको भेज देना है डिक्लेरेशन बाय प्रोफेशनल्स। याद आया? वही दो पॉइंट सेक्शन नंबर इलेवन का जो स्टेप है वो यहाँ आपका सेट हो जाएगा। After reserving of name, हाँ, person have to send some documents to ROC of that state. There are two type of document. One is incorporation document in which हाँ, पार्टनरशिप का डिटेल, मतलब एलएलपी का डिटेल जो भी है उसका नेम एलएलपी का आपको भेजना है, हाँ, पार्टनर्स का डिटेल, डेजिग्नेटेड पार्टनर का डिटेल, उनका बिजनेस का नेचर, ये सब आपको भेज देना है, बराबर। प्लस साथ में declaration by the professional that all the requirement of this act related with incorporation of LLP have been complied with, ये एक डिक्लेरेशन आपको अटैच करके भेजनी है। तो पहला स्टेप बार बार याद करवा रहा हूं, बिल्कुल नहीं भूलना है। नेम रिजर्वेशन आपको चाहिए, वो आपने सेक्शन 16 से मैटर लिख दिया। फिर आपको सेक्शन 11 को आप सेट कर लेंगे अपने हिसाब से, दो डॉक्यूमेंट्स में डाल देना, पहले इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट उसका सारा डिटेल, फिर डिक्लेरेशन बाय प्रोफेशनल का हेडिंग लगा करके उसका सारा डिटेल आ जाएगा। यहां आकर के हमारी तरफ से हमने सारा काम रजिस्ट्रार के लिए कंप्लीट कर दिया है। अभी हमारा काम कंप्लीट हो गया। अभी एलएलपी एग्रीमेंट का कॉपी, ये चीज, ये स्टेप सबसे आखिर में है, इसके बीच में मतलब ये अपना स्टेप जो है ये इनकॉर्पोरेशन के बाद का है। Execution of LLP agreement is mandatory as per section 23 of the act. और ये जो आप एलएलपी एग्रीमेंट देख रहे हो ये ई फॉर्म नंबर 3 में जाएगा और ये जाएगा 30 days of incorporation of LLP, यानी एक बार रजिस्ट्रेशन हो जाए उसके बाद 30 डेज के अंदर अपने को ये सेंड करने का रहेगा, अभी के लिए नहीं है ये, बराबर। तो सर अभी क्या होगा, दो सेक्शंस आपने लगाए, पहले 16 फिर 11, बराबर, उल्टा हो रहा है, ध्यान में रखेंगे। अब इसके बाद में जब हमारा सारा काम हो गया तो भाई अब तो क्या हो जाना चाहिए, अपना रजिस्ट्रेशन जो है वो हो जाना चाहिए। तो आइए अब अपन देख लेते हैं कि अगला स्टेप में आरओसी हमारे लिए क्या करने वाला। आरओसी सेक्शन 12 में देखो इनकॉर्पोरेशन करने वाला है। When the requirement of section 11 have been complied, जब आपने 11 की रिक्वायरमेंट कंप्लीट कर दी, the registrar shall retain the incorporation document, वो रख लेगा, and within a period of 14 days. 14 days में आ गया हमारे पास में क्या, register the incorporation document and give a certificate that LLP is incorporated by the name specified therein. बधाई हो, हमारी एलएलपी का इनकॉर्पोरेशन यहाँ पे हो गया, सर्टिफिकेट हमारे पास में आ गया सेक्शन नंबर 12 में, ठीक है। Now the registrar may accept the statement delivered by under section 11 as sufficient evidence that the requirement for incorporation has been complied with. तो बहुत क्लियर कट मैटर है। रजिस्ट्रार जो है बिल्कुल may accept the statement deliver by under section 11 as sufficient evidence, हमारे पास हो गया ये इस बात का कि हाँ अभी इनकॉर्पोरेशन प्रॉपर तरीके से हो गया है। The certificate issued shall be signed by the registrar and उस पे ऑथेंटिकेशन आ जाएगा, ऑफिशियल सील इसके ऊपर लगी हुई रहेगी रजिस्ट्रार की, अपने को पता ही है। और ये सर्टिफिकेट कंक्लूसिव एविडेंस होता है इस बात का कि हमने इनकॉर्पोरेशन प्रॉपर तरीके से अपना करवा लिया है। ये पॉइंट आपको पहले से अच्छी तरह से पता है, तो अपने को यहाँ पे ध्यान में रखना चाहिए, बराबर। क्लियर कट मैटर, कोई टेंशन नहीं। तो ये इनकॉर्पोरेशन यहां पर आकर के हो गया है।
कंप्लीट सेक्शन नंबर 12 के साथ में। तो विद इन 14 डेज उसने आरओसी ने इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट इशू भी कर दिया, वहाँ अपने वहाँ रजिस्टर्ड कर दिया, एविडेंसेस हो गया इस बात का कि सारी चीजें हमने पूरी कर दी, उनका जो सर्टिफिकेट है वो कंक्लूसिव एविडेंस हो गया कि सारा इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस पूरा है। और कंक्लूसिव एविडेंस क्या होता है, सर्टिफिकेट क्या होता है, कंपनीज एक्ट में आप सब पढ़ के आए। इसीलिए बार बार बोल रहा हूँ कि LLP Act पढ़ने से पहले आप लोग को पार्टनरशिप और कंपनीज एक्ट जितना आपके कोर्स में है उसका नॉलेज अच्छे से होना चाहिए। चलिए जी, रजिस्टर्ड हो गए। अब 12 के बाद एक छोटा सेक्शन और लगाना है, 14 नंबर रजिस्ट्रेशन का इफेक्ट क्या हुआ, इन फोर सेक्शन के साथ में आपका इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। On registration LLP shall by its name be capable of. अब जैसे ही आप रजिस्टर्ड हो गए, अब अपने नाम से केस कर सकते हो, आप पर केस हो सकता है सुइंग और बीइंग स्यूड, है ना, कॉमन सील आपके पास आ जाएगा। अभी आप acquire, own, holding, developing, disposing कर सकते हो प्रॉपर्टी का, whether movable, immovable, tangible, intangible, सब एसेट्स को आप अपने नाम से होल्ड कर सकते हो अभी। और उसके अलावा एक कॉर्पोरेट बॉडी जो जो काम कर सकती है वो सब अब आप कर पाएँगे, क्योंकि अब आप एक कॉर्पोरेट बॉडी बन चुके हैं, बराबर। तो my dear students, आप जब भी इनकॉर्पोरेशन का प्रोसेस याद करेंगे, पहले स्टेप में नेम अवेलेबिलिटी के ऊपर काम करोगे, जिसमें आपकी हेल्प करेगा कौन सा था, सेक्शन नंबर 16, बराबर। नेम एक बार आपका सेट हो जाए तो उसके बाद में आपको कुछ डॉक्यूमेंट सेंड करने पड़ेंगे, जिसमें दो डॉक्यूमेंट हैं आपके। सेक्शन नंबर यहाँ आपका 11 काम करेगा, incorporation document and declaration by the professionals, ठीक है। फिर उसके बाद में यहाँ हमारा इनकॉर्पोरेशन हो जाएगा, सर्टिफिकेट वगैरह हमारे पास में आ जाएगा, यहाँ काम करेगा सेक्शन नंबर 12, ठीक है। और इनकॉर्पोरेशन के इफेक्ट के लिए आप साथ में सेक्शन नंबर 14 भी अटैच करेंगे, प्लस एक सेक्शन वो आप वो जो प्रोसीजर में एक देकर रखा था कि 30 डेज में आपको क्या करना पड़ेगा, वो जो हमारा एलएलपी एग्रीमेंट का कॉपी है वो 30 डेज के अंदर अंदर जब भी आपका रजिस्ट्रेशन हो जाए वहाँ से 30 डेज में आपको आरओसी को डिलीवर कर देना है। ये इतना लिख करके आप अपना इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर सकते हैं। ये नहीं भी लिखें तो चलेगा, पर चूँकि आईसीए के स्टडी मैट में देके रखा है आपको एलएलपी एग्रीमेंट के बारे में भी थर्ड स्टेप में, तो आपको रखना चाहिए। क्लियर? तो मेरे ख्याल से अब किसी को भी इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस के लिए कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए कि हमको किस तरीके से अपना आंसर जो है वो ड्रॉ करना है। खत्म। अब हमारे पास में इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस तो हो गया, लेकिन कुछ सेक्शंस हमको इन्होंने और दे के रखे हुए हैं जिन पर बात करनी पड़ेगी, है ना। हाँ, सेक्शन 11 हमने कवर कर लिया, आपने देखा, सेक्शन नंबर 12 भी हमने कवर कर लिया, लेकिन सेक्शन नंबर 13 अभी हमारे पास में बाकी है।
अब चूंकि पूरे रजिस्ट्रेशन के अंदर दो खास चीजें थी, एक तो नेम और एक इन्होंने दिया रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस, तो उनसे रिलेटेड कुछ और सेक्शंस यहाँ पे आपको दे दिए गए जो इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस का पार्ट नहीं है, है ना, लेकिन सपोर्टिव जब एलएलपी बन जाएगी उसके बाद जो चेंजेस वाला हमारा पोर्शन है, जैसे मेमोरेंडम आर्टिकल में भी अपन चेंजेस करते थे, वो चेंजेस का पोर्शन यहाँ इन्होंने आपको दिया है। आइए चेक करते हैं। Registered office of LLP and change therein. Every LLP shall have a registered office. एक रजिस्टर्ड ऑफिस होना ही चाहिए हर एलएलपी के पास में, to which all communication and notices may be address and where they shall be receive. तो हर एलएलपी के पास अपना एक रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए जिस एड्रेस पर हो पाएगा कॉरेस्पॉन्डेंस यानी डॉक्यूमेंटेशन, है ना। A document may be served on a LLP. कोई भी डॉक्यूमेंट जो आप एलएलपी को भेज रहे हो, उसके पार्टनर को भेज रहे हो या डेजिग्नेटेड पार्टनर को भेज रहे हो, वो आपको भेजना है पोस्ट से। पोस्ट या तो सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग से हो सकती है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट में आपने पढ़ा हुआ है, या रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज सकते हो, या और भी किसी मैनर से भेज सकते हो, जो भी प्रिस्क्राइब मैनर हो। कहां भेजोगे, इसीलिए एड्रेस चाहिए था, एट द रजिस्टर्ड ऑफिस और any other address specifically declare by the LLP for the purpose in such form and manner as may be prescribe. तो एलएलपी को अगर कोई भी डॉक्यूमेंट भेजना है, पार्टनर को या डेजिग्नेटेड पार्टनर को, पर्सनल वाला नहीं, पर्सनल अब घर का कोई शादी का कार्ड आ रहा है पर्सनली, उसके लिए रूल नहीं है ये, आप वहां भेजो तो भी चलेगा। हम ये कह रहे हैं कि एलएलपी से रिलेटेड कोई भी डॉक्यूमेंटेशन आपको करना है, वेदर एलएलपी के नाम से, पार्टनर के नाम से, डेजिग्नेटेड पार्टनर के नाम से, तो ये सब आपको भेजना है कहां पे, एलएलपी के रजिस्टर्ड ऑफिस के एड्रेस पर। इसीलिए एड्रेस अपने को चाहिए था, या रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस तो है लेकिन एलएलपी ने अलग से अपना कोई कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस डिक्लेयर किया है ना, एक और एड्रेस कि भाई रजिस्टर्ड ऑफिस तो यहां है लेकिन डॉक्यूमेंटेशन यहां करिए, लेटर यहां भेजिए, तो फिर वहां पे आपको भेजना चाहिए, ठीक है। LLP may change the place of registered office, अपना रजिस्टर्ड ऑफिस चेंज कर सकती है और इसका इंफॉर्मेशन वो आरओसी को सबमिट करेगी और जो भी कंडीशन है उनको पूरा भी करेगी, और ये सिर्फ तभी इफेक्टिव होगा, and such change shall take effect only such filing. तो आज अगर रजिस्टर्ड ऑफिस हमारा एक जगह पे है, जोधपुर के अंदर है मान लीजिए, यहां से हम किसी दूसरी जगह पे ले जाना चाह रहे हैं तो आप ले जाइए, उसके लिए जो भी एक्ट की कंडीशन है उनको पूरा करिए, साथ में आरओसी को इसका इंफॉर्मेशन फाइल करना ही करना पड़ेगा, कंपलसरी है, उसके बाद ही आपका चेंज इफेक्टिव माना जाएगा, ठीक है। और अगर किसी एलएलपी ने ये ऊपर वाला जो सेक्शन आपने पढ़ा इसका प्रोविजन फॉलो नहीं किया है तो LLP and every partner, designated वाला नहीं, एलएलपी और जो उसका पार्टनर है वो पनिशेबल हो जाएंगे। फाइन रहेगा मिनिमम 2000 का, but which may extend to 25,000। ये फाइन्स की चीजें आप लोगों को पहले से पता है कि कैसे पढ़ी जाती है।
तो अपने को ध्यान रखना है। तो ये सेक्शन 13 हो गया। अलग से क्वेश्चन बन जाए कल को कि भाई रजिस्टर्ड ऑफिस में चेंज पॉसिबल है क्या, तो हम बोलेंगे यस पॉसिबल है, आपको आरओसी को बताना पड़ेगा, प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, तो आप बिल्कुल रजिस्टर्ड ऑफिस के एड्रेस में चेंज कर सकते हैं। यूज किया उस एड्रेस का, ये भी हमने देख लिया कि भाई कॉरेस्पॉन्डेंस जो होना है, हाँ इवन पार्टनर के साथ, एलएलपी के साथ, डीपी के साथ, वो सब इसी एड्रेस के ऊपर होगा, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। खत्म। थर्टी नंबर ऑफिस से रिलेटेड। अब हमने कहा सर कुछ सेक्शंस और भी थे, बिल्कुल थे, करेंगे ना उनको भी। 15 और 17 साथ पढ़ने के सेक्शंस हो गए। 16 हमने अलग कर दिया रिजर्वेशन के लिए। 15 है आपका नाम क्या होना चाहिए एलएलपी का, और नाम में चेंज क्यों होगा, कैसे होगा, इन सब के लिए आपके पास सेक्शन नंबर 17 है। आइए नेम चेक करते हैं। Every LLP shall have either the word, आपको अपने एलएलपी को अपने नाम के साथ में लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप पूरा लिखिए, या एलएलपी भी लिख देंगे अगर आप शॉर्ट में तो भी चलेगा। Last word of its name, नाम के एंड में। जैसे हमने एक रख दिया भाई ए बी एन सन्स हमने रख दिया, मान लीजिए ए ट्रेडर्स हमने रख दिया, ए ट्रेडर्स आगे आपको लिखना पड़ेगा लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, या लिखना पड़ेगा एलएलपी नाम के एंड में। क्लियर। अब no LLP shall be registered by a name which in the opinion of CG, ऐसा आप कंपनीज एक्ट में भी पढ़ चुके हो। यहां जो दो चीजें लिखी हैं ऐसा आपके एलएलपी का नाम नहीं होना चाहिए। तो मैंने कई बार बोला कि जिन लोगों को स्टार्टिंग में या नो पढ़ने में दिक्कत आती हो, नो से सेक्शन पढ़ना कंफ्यूजिंग लगता हो, तो आप यहां से नो को रिमूव कर सकते हो। जैसे मैंने भी कर दिया, चलिए हटा दिया। तो सर ये तो चेंज हो जाएगा, चेंज नहीं, कुछ और कहीं पे ऐड करेंगे ना अपन। शेल के बाद में नॉट यूज कर लीजिए, LLP shall not be registered by a name. जो सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि भैया अनडिजायरेबल है, सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल्स के हिसाब से आपने पहले भी कहा था, हाँ कहीं ऐसा जो कंट्री के अगेंस्ट में हो, किसी रिलीजन को हर्ट करने वाला हो, या गवर्नमेंट से कोई कनेक्शन शो करता हो, वैसा नाम नहीं रखोगे। और सेकंड तो आपको पता ही है, identical too nearly resemble to that of other part. अब खास बात देखना, any other partnership firm LLP और अ बॉडी कॉर्पोरेट, पहले यहां तक कॉमन चीज ये होती कि सर ये जो एलएलपी हम बना रहे हैं ये पहले से बनी हुई किसी एलएलपी के नेम के जैसी या उससे मैच करती या उसके आइडेंटिकल या टू नियरली रिजेंबल नहीं होनी चाहिए, तो तो चलता। लेकिन एक्सपांशन है क्योंकि partnership combination, LLP is a combination, कल भी अपन बात कर चुके हैं, हाइब्रिड है पार्टनरशिप का भी और कंपनीज का भी, इसीलिए इसका जो नाम है वो किसी अदर पार्टनरशिप फर्म के नेम से, इवन किसी एलएलपी के नेम से, इवन किसी कंपनी के नेम से मैच भी नहीं करना चाहिए। बहुत वाइड लेवल कर दिया, सिर्फ एलएलपी ही नहीं, कंपनी या कोई फर्म भी उस नाम की अगर है तो आप वो नाम नहीं रखोगे, या आपका ट्रेडमार्क किसी और के ट्रेडमार्क से मैच करता हो, टू नियरली रिजेंबल हर रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क और applied trademark for registration under trademark act, तो आप जो ट्रेडमार्क रखने जा रहे हो वैसा ही, जैसे सिंपल एग्जांपल मैंने क्लास के अंदर भी जो दिया था अपनी लाइव क्लास के अंदर, हाँ अपन ने इसको थोड़ा सा लोगो से समझ लिया था, जो किसी भी कंपनी के प्रोडक्ट का लोगो होता है। जैसे अपन ने लिया था हाँ होंडा और हुंडई, दोनों के नाम एच से ही शुरू होते हैं, लेकिन दोनों का सिंबल जो है, लोगो जो है वो बिल्कुल अलग है। एच के फॉन्ट्स दोनों के अलग है। टाटा टोयोटा नाम टी से चालू होता है, दोनों के ट्रेडमार्क में, सॉरी दोनों के लोगो में आपको टी ही नजर आएगा, लेकिन शेप अलग है, फॉर्मेट अलग उन्होंने कर रखा है। तो आपका जो भी यहाँ पे ट्रेडमार्क होगा वो पहले से किसी रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क या अप्लाइड ट्रेडमार्क से मैच नहीं करता होना चाहिए। ये भी आपको नेम वाले पॉइंट में ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये तो नेम का पॉइंट हो गया, अपने को काफी कुछ आता था। अब नेम में भी चेंज होता है, कर सकते हैं वॉलंटरी भी कंपलसरी भी। वॉलंटरी अपने मन से करना चाहें, कंपलसरी अगर पहले से मैच हो गया तो ऑर्डर करेंगे चेंज करने को, तो भी करेंगे अपन चेंज। सवाल ये कि चेंज के लिए भी वही प्रोसेस ई फॉर्म नंबर वन जाएगा। याद करिए जब अपन सेक्शन 16 पढ़ रहे थे तो उसके बी पॉइंट में अपन ने पढ़ा था the name to which LLP propose to change. तो अगर चेंज भी यहां पे करना है तो ई फॉर्म नंबर वन में जो चेंज वाला नया नाम आप रखना चाह रहे हो वो आपको रजिस्ट्रार को भेजना है, बराबर सेम प्रोसेस रहेगा। चेंज ऑफ नेम का तरीका देखें, where the central government satisfy that, central government को लगता है कि LLP has been registered under a name, जो नाम ऊपर जो 15 वाले सेक्शन के 2 में आपने पढ़ा, जब भी ऐसा कुछ आए तो ऊपर वाला सेक्शन देखो 15 का 2 जो अपन ने पढ़ा, ये ये वाला जो सेकंड पॉइंट था अनडिजायरेबल है या कोई और नाम से मैच कर गया है, इसको अपन ने आगे भी समझाया, is identical with और टू नियरली रिजेंबल, है ना, बहुत ज्यादा वो मैच करता है, too nearly resemble the name of any other LLP, body corporate और other name as too likely to be mistaken. तो क्लियर बात हो गई। बाई चांस आप रजिस्टर्ड हो गए, अब ये मत सोचोगे सर कैसे रजिस्टर्ड हो सकते हैं सर, पहले ध्यान नहीं रखा। अरे भाई नहीं रखा ध्यान तो नहीं रखा, गलती हो गई सो हो गई। अब उस गलती से हम कॉमन नेम से तो चलने नहीं दे सकते, तो नाम तो चेंज करने का ऑर्डर वो करेंगे, ठीक है। तो आपका नेम गवर्नमेंट की नजर में अनडिजायरेबल है या आप रजिस्टर्ड हो गए जो पहले से रजिस्टर्ड फर्म से या किसी एलएलपी से या किसी कंपनी से मैच करता है या ट्रेडमार्क मैच करता है, तो the central government may direct such LLP to change its name. तो वो ऑर्डर करेंगे एलएलपी को कि भैया नाम को चेंज करिए, and LLP shall comply with the said direction, उनको डायरेक्शन मानना पड़ेगा within three month after the date of direction और a longer period as CG may allow. By chance आप सीजी को रिक्वेस्ट करो कि सर ये थ्री मंथ्स का टाइमिंग हमारे लिए बहुत कम है, इसमें हम नहीं कर पाएंगे ये चेंज, थोड़ा सा टाइम एक्सटेंड करिए, तो आपका टाइम एक्सटेंड हो सकता है। अदरवाइज एग्जाम पर्पज से you have to learn three month from the date of direction LLP have to change its name. Clear matter.
और अगर ये सेक्शन आपने फॉलो नहीं किया तो पनिशमेंट है, एलएलपी के अगेंस्ट में है, मिनिमम टेन थाउजेंड से लगा करके आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे फिफ्टी, फाइव लाख तक का फाइन है, ठीक है। और इस बार पेनल्टी डीपी पे है, ऊपर वाले सेक्शन में पार्टनर पे थी, ये डेजिग्नेटेड पार्टनर के ऊपर है क्योंकि लीगल कंप्लायंस पूरी नहीं हुई। टेन थाउजेंड मिनिमम से लगा के मैक्सिमम वन लाख तक का पेनल्टी इसके अगेंस्ट में है, जो आप लोग को ध्यान में रखना चाहिए। तो ये सेक्शन सेवनटीन भी पूरा एक सेट अपन ने खत्म किया। तो जब भी पढ़ने बैठोगे कैसे याद करोगे, इनकॉर्पोरेशन के लिए ओनली आपको थ्री सेक्शंस फॉलो करने हैं। नंबर सिक्सटीन नेम रिजर्व हो गया, इलेवन में हमने इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट और वो जो डिक्लेरेशन थी वो फाइल कर दी। Then इन दो सेक्शंस के बाद में हमने दो सेक्शन और लगाए, ट्वेल्व में रजिस्ट्रार ने फोर्टीन डेज में सर्टिफिकेट दे दिया और फोर्टीन में उसके इफेक्ट्स, और यहाँ से जो अगला पॉइंट उठाया वो एलएलपी एग्रीमेंट थर्टी डेज में भेजना है, खत्म। एक्स्ट्रा सेक्शंस के अंदर हमने कुछ ले लिए कि अगर रजिस्टर्ड ऑफिस एड्रेस में चेंज करना है तो नंबर थर्टीन वाला सेक्शन एड्रेस क्या चेंज का वो सब आपके पास था। नेम के लिए हमारे पास में दो सेक्शन फिफ्टीन आ गए कि नेम कैसा होगा, और सेवनटीन नेम में चेंज की आपसे बात कर लेता है। ये सब पूरा टॉपिक यहाँ आकर के अपना हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है, बराबर ध्यान रखेंगे। नाउ हम लोग अब नेक्स्ट सेगमेंट पे पहुँच गए। बीच बीच में से जो सेक्शंस आपको गायब दिख रहे हैं वो आपके कोर्स में नहीं है, अपन ने मटेरियल को उसी तरह से लिया है जो आईसीएआई ने अपने को सजेस्ट किया पढ़ने के लिए। तो कई सारे सेक्शंस बीच में जो आपको नहीं दिख रहे हैं वो आप लोगों के इस कोर्स के अंदर इंक्लूड नहीं है, ठीक है। चलिए अगला सेगमेंट का हेडिंग बहुत जबरदस्त, partners and their relation. LLP के पार्टनर्स और उनके बीच का रिलेशन क्या है, काफी कुछ वैसा ही जैसा आपने पार्टनरशिप में पढ़ा है। आइए बात शुरू करते हैं। इस बार का जो हमारा सेक्शन का यहाँ पे ग्रुप रहेगा, आप देख सकते हैं सेक्शन नंबर ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री, फिर हमारा एक सेक्शन और जाएगा ट्वेंटी फोर, फिर इसके साथ में ही जाने वाला है सेक्शन नंबर हमारा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव तक। चलिए जी यहाँ तक अगला जो सेगमेंट है आपको वहाँ सब जगह हेडिंग देके रखा है। तो पार्टनर और उनके रिलेशन का जो एक सेटअप है सेक्शन नंबर ट्वेंटी टू से लगा करके ट्वेंटी फाइव तक के सेक्शंस हम यहाँ पे करने वाले हैं कवर। चलिए जी बात शुरू करते हैं फटाफट से। सबसे पहला पार्टनर बनने के लिए एलिजिबिलिटी क्या चाहिए? नॉर्मल तो हम बात कर चुके हैं कि आ, वो पर्सन अनसाउंड माइंड कोर्ट का डिक्लेरेशन वाला नहीं होना चाहिए, ठीक है। प्लस इंसॉल्वेंसी के लिए जिसने अप्लाई कर दिया हो या जो डिक्लेयर इंसॉल्वेंट है वो यहाँ पे पार्टनर एलएलपी में नहीं बन सकता है, ठीक है। बाकी कोई भी इंडिविजुअल बॉडी कॉर्पोरेट आ सकता है, पहले ही बात कर चुके हैं। तो on the incorporation of LLP the person who subscribe their name to the incorporation document shall be its partner. अपने को पता है कि जिन लोगों का नाम इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में एज ए पार्टनर आया वो हमारे पार्टनर्स हो गए, जो एग्रीमेंट के थ्रू आ रहे हैं, ये भी अपन बात कर चुके हैं। And any other person may become a partner of LLP accordance with the LLP agreement. तो बहुत आसान सेक्शन हो गया कि जो भी पार्टनर बनेगा दो तरीके। पहला तो वो जिसका नाम लिख दिया गया हो इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में, वो बनता है। दूसरा वो जो एलएलपी एग्रीमेंट के थ्रू यहाँ पे आएगा। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा कंपनीज में होता है। कंपनी में अगर आपको मेंबर बनना है तो सबसे पहला जिनका नाम मेमोरेंडम के सब्सक्राइबर में लिखा हुआ है, जब कंपनी बन रही थी सेवन और टू लोग, और बाद में अगर बनना है तो आप इसके शेयर्स को परचेस करिए कंपनी के लिए, बराबर, सिंपल तरीका है। तो वैसे ही कुछ यहाँ है। रजिस्ट्रेशन के टाइम पे जो आपने डॉक्यूमेंट्स इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट भेजा उन पे जिनका नाम है वो सारे पार्टनर्स हो गए, प्लस बाद में एलएलपी एग्रीमेंट के थ्रू, क्योंकि एलएलपी पार्टनरशिप की तरह है, माने पार्टनरशिप की कौन सी क्वालिटी ली है, ये शेयर्स इशू नहीं करती है। इसमें भी अगर आप पार्टनर बनेंगे तो बिल्कुल वैसे ही जैसे पार्टनरशिप में होता है, कैपिटल लगा करके एलएलपी एग्रीमेंट के थ्रू। क्लियर? चलिए अगले सेक्शन पे पहुँचे अपन 23, आसान सेक्शन है सारे। Relationship of partner, the mutual rights and duties of partner of LLP and the mutual rights and duties of a LLP and its partner, दोनों की बात हो रही है। कहाँ से गवर्न होंगे? Shall be governed by the LLP agreement between the partner and between the LLP and partner. एकदम आसान, पार्टनर्स का जो आपस का म्यूचुअल एग्रीमेंट रहेगा और जो भी ऑब्लिगेशंस राइट्स रहेंगे, एलएलपी और पार्टनर के बीच के जो भी ड्यूटीज और म्यूचुअल राइट्स और सब कुछ रहेंगे, वो सब गवर्न होंगे कहाँ से? एक ही चीज बहुत इंपॉर्टेंट है और वो रहेगी अपनी ये एलएलपी एग्रीमेंट से गवर्न होंगे। ठीक है, आगे पढ़िए। द एलएलपी एग्रीमेंट और उसमें कोई भी अगर चेंजेस होता है made therein shall be filed with the ROC in such form and manner, जो भी डिसाइड, और साथ में फीस भी फीस भी अपनी लगेगी। तो एलएलपी एग्रीमेंट अपन ने पहले भी 30 डेज के अंदर फाइल कर दिया था, वही सेक्शन है 23 अपना। फ्यूचर में आप एलएलपी एग्रीमेंट में कुछ चेंजेस भी करते हैं तो उसका इंफॉर्मेशन भी हम रजिस्ट्रार को देने वाले हैं। ठीक है, next number, an agreement in writing made, an agreement in writing made before the incorporation of LLP. ये वाले पॉइंट में कई लोगों ने मुझे डाउट का मैसेज किया, तो बहुत ध्यान से सारे लोग इसको समझो या क्या लिखा हुआ है। एन एग्रीमेंट इन राइटिंग, जो राइटिंग में था और जो एग्रीमेंट कब हुआ था, before the incorporation of LLP. तो एलएलपी बनने से पहले के कौन से कॉन्ट्रैक्ट्स, बहुत कॉमन है। जब भी ये पढ़ो अपने दिमाग में कंपनी को रखिए। एक कंपनी जब इनकॉर्पोरेट होती है उससे पहले कई सारे प्री इनकॉर्पोरेशन कॉन्ट्रैक्ट्स करती है। आपको मेमोरेंडम प्रिंट करवाना है, आर्टिकल्स प्रिंट करवाना है, ऑफिस तैयार करना है, बहुत सारे खर्चे हैं, वो सारे प्रमोटर्स लोग कर लेते थे, सब्सक्राइबर टू मेमोरेंडम। ठीक है, अब these are called pre incorporation contract जो कंपनी के बनने के पहले के थे। अब कंपनी बन गई, कंपनी बनने के बाद कंपनी के मेंबर्स मिलके उन सारे एक्सपेंडिचर्स को रेटिफाई कर लेते। रेटिफाई वर्ड याद आया, पास टैग को अप्रूव करना, और फिर उन सब के लिए कंपनी लायबल हो जाती है। एक बार प्रमोटर्स लोगों ने दे दिया, बाद में कंपनी ने उनको वापस पे करके हिसाब बराबर किया। प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस का एंट्री भी आप लोग करते हो। सेम काम हम यहाँ कर रहे हैं।
तो जो भी एग्रीमेंट राइटिंग में हुआ एलएलपी बनने से पहले किन के बीच में हुआ होगा ये agreement? Between the person who subscribe their name to the incorporation document, वही लोग जिनका नाम इनकॉर्पोरेशन डॉक्यूमेंट में लिखा गया है, जो अब पार्टनर्स बनने वाले हैं, है ना, may impose obligation on the LLP. तो वो उन्होंने जो कॉन्ट्रैक्ट्स किए उसका ऑब्लिगेशन एलएलपी पे आ सकता है, provided such agreement is ratified by all the partner after incorporation of LLP. तो एलएलपी के रजिस्ट्रेशन के बाद में जब सारे पार्टनर की ऑल कंसेंट से हम उसको रेटिफाई कर लेंगे, उसको अप्रूव कर लेंगे, तो अभी एलएलपी उन कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल हो जाएगी। इसको आप ऐसे समझो, आप दो लोग मिलकर के एक एलएलपी का फॉर्मेशन करने जा रहे हो, ठीक है। अब एलएलपी फॉर्मेशन के लिए आपको लीगल सर्विसेज चाहिए थी किसी एडवोकेट की, तो मैंने आपको वो लीगल सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड किए। तो बट ऑब्वियस मेरी फीस वीस का पैसा कौन देगा? सर एलएलपी देगी। एलएलपी क्यों देगी? एलएलपी तो अभी बनी नहीं है। तो मेरा कॉन्ट्रैक्ट ए और बी के साथ में है, तो ए और बी ने मेरे साथ डीलिंग किया कि आप हमारे लिए ये फॉर्मेशन करिए एलएलपी का और हम आपको इसकी फीस पे करेंगे, बराबर। फिर एलएलपी का फॉर्मेशन हो जाता है। अब ऑल पार्टनर्स, ऑल पार्टनर्स में कौन है? ये दो ही तो हैं, तो ये लोग मिलकर के उसको रेटिफाई कर लेंगे। सर क्यों कर रहे हैं ये रेटिफाई? इन्होंने ही तो एक्सपेंडिचर किया था। आफ्टर इनकॉर्पोरेशन एलएलपी एक सेपरेट लीगल एंटिटी बन चुकी है, तो अब जो कुछ होगा वो एलएलपी के नाम से होगा, है ना। तो एलएलपी इस कॉन्ट्रैक्ट को जो मेरे साथ हुआ उसको अप्रूव कर देगी, रेटिफाई कर देगी, इनोवेशन भी कर सकती है, अपने नाम से बना सकती है, और then मुझे मेरा जो पैसा है वो एलएलपी पे कर देगी। अपने को ध्यान में रखना है। अब हम में से कई लोगों को पढ़ते हुए जो दिमाग वाला डाउट होता है, सर अगर आपका पैसा ए और बी नहीं पे करें, बाद में एलएलपी बनने के बाद एलएलपी भी नहीं पे करे, सर ए और बी इंसॉल्वेंट हो जाएँ, तो हमको क्या करना है? तो भाई लोगों, आप सब लोगों को इस बात का आंसर अच्छे से पता है। मेरे पास सूट फाइल करने के राइट बिल्कुल सिक्योर हैं। जो अगर रेटिफाई नहीं होता है तो मैं ए और बी पे कर लूँगा केस, बराबर। रेटिफाई हो जाता है और पैसा नहीं मिलता है तो मैं एलएलपी पे केस कर लूँगा। तो मेरा टेंशन मत लीजिए, मैं किधर से करूँगा केस, आपको ध्यान में रखना है। क्लियर? तो थर्ड पॉइंट का मतलब एलएलपी के इनकॉर्पोरेशन से पहले के जो कॉन्ट्रैक्ट हैं, एलएलपी फॉर्मेशन के बाद उनको रेटिफाई कर लेगी ऑल पार्टनर का कंसेंट से, और फिर उसके लिए एलएलपी खुद रिस्पॉन्सिबल हो जाएगी। क्लियर? एकदम आसान। नेक्स्ट नंबर देखो। अब जैसा पार्टनरशिप में होता था कि अगर आपने डीड बना दी तो सारे प्रोविजन डीड से फॉलो होंगे, और कहीं आपने पार्टनरशिप डीड नहीं बनाया तो पार्टनरशिप एक्ट के प्रोविजन लग रहे थे, याद आया? प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो एग्रीमेंट में लिख दीजिए डीड में तो ओके, नहीं तो एक्ट कहता है इक्वल रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होंगे। बिल्कुल वैसा ही कुछ यहाँ पे हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसमें पॉइंट क्या कहता है, आइए इस पॉइंट को अपन चेक कर लेते हैं। हम वापस ऊपर पहुँच गए तो सेक्शन के ऊपर फटाफट से आ जाते हैं जिस पे हम लोग बात कर रहे थे। लास्ट वाला पॉइंट देखो, fourth number, in the absence of agreement as to any matter the mutual rights and duties of partner and mutual rights and duties of LLP and the partner shall be, अगर आपने कोई चीज एग्रीमेंट में नहीं लिखी है तो फिर वो उस पर लग जाएँगे provision relating to that matter are set out in the first schedule. First schedule किसका? बहुत क्लियर है, first schedule of LLP Act, है ना। जैसे कंपनीज एक्ट में था ना फर्स्ट शेड्यूल में मेमोरेंडम आर्टिकल, तो यहाँ फर्स्ट शेड्यूल में सारे रूल्स दिए हुए हैं और आपको हमने कह दिया कि अपने रूल्स बना सकते हो तो बेस्ट है, बनाइए अपना एलएलपी एग्रीमेंट बनाइए। जहाँ आपने अपना एलएलपी एग्रीमेंट नहीं बनाया वहाँ LLP Act के शेड्यूल, फर्स्ट शेड्यूल के रूल्स एप्लीकेबल हो जाएँगे। सिंपल सी बात यहाँ पे लिखी गई है, ठीक है, क्लियर है। Now next पे हम लोग पहुँच गए, फिर यहाँ पे आप देखो 22, 23 पे हमने बात कर ली। अगला सेक्शन 24 कहता है जहाँ पे आप सीज हो जाते हैं अपने पार्टनरशिप इंटरेस्ट से, यानी कि वो कौन सी सिचुएशन है जहाँ आपका पार्टनरशिप खत्म, मतलब आप पार्टनर बनने से हट गए। तो कुछ बातें यहाँ पे लिखी हैं। सबसे पहला एग्रीमेंट और बाय गिविंग नोटिस, समझिएगा। A person may cease to be a partner of LLP accordance with an agreement with other partner or in the absence of agreement with the other partner as to cessation of being a partner. Sir ये सब क्या पढ़ रहे हो, बहुत सिंपल है। By giving a notice in writing of minimum 30 days to the other partner of his intention to resign as a partner. Clear matter समझो। A person may cease to be a partner of LLP in accordance with an agreement with other partner. पहला तरीका जैसा पार्टनरशिप में भी होता था, जैसा आपने एग्रीमेंट में लिखा है उस तरीके से आप रिटायर हो सकते हैं। और in the absence of agreement, अगर आपका एग्रीमेंट नहीं है तो फिर by giving notice to other partner आप छोड़ सकते हैं फर्म को, लेकिन कम से कम 30 दिन का, 30 दिन पहले आप नोटिस दोगे, बिफोर 30 डेज, रिटायर होने से 30 दिन पहले कि भाई आज मैं नोटिस दे रहा हूँ, आज से 30 दिन बाद मैं ये फर्म को छोड़ दूँगा, रिजाइन कर दूँगा, ऐसा आपको देना पड़ेगा नोटिस। बहुत क्लियर मैटर है, कोई टेंशन नहीं। तो रिजाइन करने के दो तरीके, या तो पहले से एग्रीमेंट में लिखा हुआ है उस तरीके से, नहीं तो 30 डेज का प्रायर नोटिस, वर्ड आप नहीं तो यूज कर लीजिए, प्रायर नोटिस दे दीजिए अदर पार्टनर्स को और आप रिटायर हो सकते हैं। ठीक है, अब कुछ और भी तरीके हैं सीज होने के कि कब आपकी पार्टनरशिप खत्म हो जाएगी, और ये सारे आपको आते हैं। डेथ और डिसोल्यूशन के केस में पार्टनर का डेथ हो गया है, ठीक है, हाँ, या जब फर्म ही डिसॉल्व, पार्टनर का डेथ हो गया तो बट ऑब्वियस है वो फर्म से गया, एलएलपी से गया। सेम उसी तरह से अगर एलएलपी ही पूरी डिसॉल्व हो गई तब भी बट ऑब्वियस है कि आप सीज हो जाएँगे। सेकंड नंबर, अगर कोर्ट से, कॉम्पिटेंट कोर्ट से वो अनसाउंड माइंड, जब पार्टनर बना था तब तक तो थोड़ी सही थी, बाद में अनसाउंड माइंड कोर्ट से डिक्लेयर कर दिया गया तो भी पार्टनरशिप खत्म आपकी, मतलब आप एज ए पार्टनर आप खत्म।
If he has applied to be declare insolvent, या भाई आपने या तो अप्लाई करके रखा है, मैटर पेंडिंग पड़ा है, या इंसॉल्वेंट डिक्लेयर वो बंदा हो चुका है, तो फिर सीधा सीधा सा फर्म से वो एलएलपी से वो सीज हो जाएगा। तो एलएलपी से सीज होने के चार तरीके हो गए। सबसे पहला खुद ही रिजाइन कर दीजिए, वो कैसे करना है, एग्रीमेंट के थ्रू या by giving notice to all the partners. दूसरा तरीका डेथ, या पूरी की पूरी आप सोच सकते हो कि फर्म ही जो हमारी है, सॉरी एलएलपी जो है वो हमारी डिसॉल्व हो चुकी है। फिर उसके बाद अगले नंबर पे अपन पहुँचे जहाँ पे अनसाउंड माइंड डिक्लेयर कर दिया गया है, बराबर। फोर्थ नंबर पे जहाँ पहुँचे जहाँ पे इंसॉल्वेंट या तो डिक्लेयर हो चुका है या इंसॉल्वेंसी के लिए उसने अप्लाई कर दिया है, वहाँ पे ये चीजें हो सकती है, ये अपने को ध्यान में रखनी चाहिए थी। Clear matter? अब हम लोग जानते हैं कि जब ऐसा पर्सन सीज होता है तो उसकी कुछ लाइबिलिटीज बनती है, है ना। हाँ, जब तक वो फर्म के अंदर था तब तक जो जो लाइबिलिटीज क्रिएट हुई उनके लिए वो हमेशा से रेस्पॉन्सिबल है, हमेशा से रेस्पॉन्सिबल रहेगा। उसके लिए हमारे पास क्या पॉइंट है, और आपको याद हो तो पार्टनरशिप में भी अपन ने पढ़ा था कि वो नोटिस देना पड़ता है, ध्यान में आया आपको, नोटिस देना पड़ता है अपने को, हाँ पब्लिक नोटिस देना पड़ता है, और जब तक पब्लिक नोटिस नहीं देते हो आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। एलएलपी में पब्लिक नोटिस जैसा कोई चक्कर नहीं है। तो पॉइंट क्या है मेरे साथ समझना, यहाँ से समझिएगा, बहुत जबरदस्त पॉइंट है। Where a person has ceased to be partner, जब वो पार्टनरशिप से सीज हो जाए, hereinafter refer to former partner. अब ये जो बंदा सीज हुआ है उसको हम फॉर्मर पार्टनर के नाम से जानेंगे। The former partner is to be regarded in relation to any person dealing with the LLP as still being a partner of the LLP unless, यानी ये जो हमारा, मैं इसको इस तरह से बता देता हूँ कि फॉर्मर जो हमारा ये पार्टनर है, है ना, जो सीज हुआ उसको अपन फॉर्मर पार्टनर बोल रहे हैं। क्या ये थर्ड पार्टीज के लिए, ये जो ब्रैकेट में लिखा है ना, कौन सा, in relation to any person dealing with LLP, यानी कि थर्ड पार्टी, तो ये जो हमारा फॉर्मर पार्टनर है ये थर्ड पार्टी के साथ किस मैटर में या कहाँ तक रहेगा लाइबल, है ना, क्योंकि ये तो अब सीज हो चुका है, तो इसकी लाइबिलिटी थर्ड पार्टीज के लिए जो एलएलपी के साथ डीलिंग कर रहे हैं वो रहेगी। हमने बहुत क्लियर कट बोल दिया कि वो रहेगी, कब तक रहेगी, अनलेस के अंदर आगे पढ़ो, still being as a partner of LLP, बिल्कुल पार्टनर की तरह ही रहेगी, कब तक, the person, person कौन, third party has notice that former partner has ceased to be a partner. अगर सिंपल कर दो, if third party have knowledge about this fact about, uh, cessation of that former partner, then this former partner is not responsible for third party. Clear? अगर थर्ड पार्टी को अच्छे से पता लग गया कि ये वाला पार्टनर अब सीज हो चुका है, तो अब ये सीज होने वाला पार्टनर उस थर्ड पार्टी के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। कौन से वर्क के लिए, जो सीज होने के बाद के हैं, पहले के लिए तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आगे भी हमेशा रहती है, ये सब अब आपको आता है। Second number, Notice that the former partner has ceased to be a partner of LLP has been delivered to the registrar. समझो, जैसे नॉर्मल पार्टनरशिप फर्म में पब्लिक नोटिस देना पड़ता था, वैसे एलएलपी में अगर कोई पार्टनर सीज होता है, रिटायर हो रहा है या बाकी चीजों में, आपको रजिस्ट्रार को देना पड़ेगा नोटिस। बीच में आपको मैं एक सेक्शन पे ले जाता हूँ, सीधा सीधा सा सेक्शन 25 पे आपको मैं बीच में ले गया थोड़ा सा। इसमें सिर्फ कितना पढ़ना है अभी इस पॉइंट के साथ, ये देखिएगा यहाँ पे क्या लिखा है। यहाँ लिखा है, सिर्फ एक पॉइंट पढ़ा रहा हूँ, LLP shall where a person become or cease to be a partner file a notice with the registrar within 30 days from the date he becomes or cease to be a partner. बहुत क्लियर कट हमने बोल दिया। एलएलपी शेल, एलएलपी का रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि जब कोई भी पर्सन सीज हो चुका है, यानी अब वो पार्टनर नहीं है, तो 30 डेज के अंदर अंदर उसका जब भी वो सीज हुआ वहाँ से 30 दिन के अंदर अंदर वो रजिस्ट्रार को इन्फॉर्म करे। समझ रहे हैं? और जैसे ही आपने 30 दिन में रजिस्ट्रार को इन्फॉर्म कर दिया है, अब उस सीज होने वाले का, फॉर्मर वाले का लायबिलिटी खत्म हो जाएगा, उसके पहले तक उसका लायबिलिटी चालू रहेगा। ये इस पॉइंट का मीनिंग था जो अपने को ध्यान रखना है। तो आपसे कोई भी पूछे दो बातें, फॉर्मर पार्टनर किन चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल है? पहला कि भैया फॉर्मर पार्टनर सीज होने से पहले पहले जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्रिएट हो चुकी हैं एलएलपी पे, उन सब के लिए तो रिस्पॉन्सिबल है। उन सब के लिए का मतलब लिमिटेड लायबिलिटी में रिस्पॉन्सिबल है, वो आपको ध्यान में रखना है ना। अब इसमें लायबिलिटी तो लिमिटेड होती है, घर से कुछ पैसा तो लाना नहीं है, ठीक है। फिर हमने कहा कि अच्छा सीज होने के बाद, सीज होने के बाद दो बातें होंगी। अगर थर्ड पार्टी को पहले से पता है कि हम सीज हो गए तो कहानी खत्म। सेकंड नंबर, जब तक एलएलपी ने रजिस्ट्रार को नोटिस नहीं दे दिया है 30 डेज वाला कि भाई सीज होने के 30 डेज में आपको नोटिस देना है, तब तक इसका लायबिलिटी चालू रहेगा, ये आपको ध्यान में रखना चाहिए। फिर आपके दिमाग में आया सर एलएलपी नोटिस ही नहीं दे तो, नोटिस ही अगर एलएलपी नहीं दे तो एक प्रोविजन अपन अभी पढ़ेंगे, अदरवाइज जब तक आरओसी को नोटिस नहीं गया है आपका लायबिलिटी चालू रहेगा, कंटिन्यू रहेगा, जैसे फर्म में पब्लिक नोटिस की डेट तक चालू रहता था बिल्कुल यहाँ पे भी चालू रहेगा। बस यहाँ फर्क ये कि पब्लिक नोटिस नहीं देना है आपको, ये नोटिस जो है वो आरओसी को देना है, ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। फिर हमारा फोर्थ पॉइंट क्या कहता है? फोर्थ पॉइंट बहुत आसान सी बात है जो आपको पहले से पता है। The cessation of a partner from the LLP does not by itself discharge the partner from any obligation of LLP. कौन सा ऑब्लिगेशन? या अदर पार्टनर्स के लिए, टू और एनी अदर पर्सन के लिए, which he incurred while being a partner. अब ये लाइन भी कई लोगों को कंफ्यूज करती है, जबकि लाइन बहुत इजी है।
इजी कैसे बना सकते हो आप इसको? अभी अभी हमने कहा former partner is still responsible for any liability created या related with prior period when he was a partner. जब वो पार्टनर था उस वक्त की जो भी लायबिलिटीज रही, ये लिखा ना देखो, वाइल बीइंग अ पार्टनर, जब वो पार्टनर था उस वक्त जो जो लायबिलिटीज थी, चाहे वो थर्ड पार्टीज के लिए थी, चाहे अदर पार्टनर्स के लिए, चाहे एलएलपी के लिए, उनके लिए वो रेस्पॉन्सिबल अभी भी रहेगा। ये अपने को ध्यान में रखना है। तो अपना पुराना पॉइंट था कि अगर मान लीजिए ट्वेंटी फिफ्थ की कोई सितंबर को अगर मान लीजिए कि वो, अ, यहाँ से, अ, सीज होता है, तो उसके पहले के लिए तो वो हमेशा से रेस्पॉन्सिबल था ही था, हमेशा रहेगा। हाँ, उसके बाद भी आपने जब आरओसी को मान लीजिए नोटिस फिफ्थ अक्टूबर को दिया गया है, तो यहाँ तक भी आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी चालू रहेगी। बस ये इस पॉइंट का हमारा सिंपल सा मीनिंग था। आगे बढ़ते हैं। अब जो फॉर्मर पार्टनर जा रहा है उसको हम क्या दे रहे हैं, क्या राइट्स उसको मिल रहे हैं। Where a partner of LLP cease to be a partner unless otherwise provided in the LLP agreement. Agreement में हो तो बात अलग है। The former partner और a person entitled to his share, ये इसलिए लिखा है कि बाई चांस डेथ हो गई हो तो उसका legal heir in consequence of the death और इंसॉल्वेंसी, इंसॉल्वेंसी में आप जानते हो ऑफिशियल रिसीवर आ जाता है वहाँ पे, shall be entitled to receive from LLP. तो जाने वाला पर्सन अपने साथ में क्या लेकर के जाएगा उसके बारे में ये बात है। कैपिटल कंट्रीब्यूशन जितना भी आपने किया भाई साहब उसको ले जाइए, प्लस यहाँ तक के प्रॉफिट का अक्यूमुलेटेड का जो शेयर है, प्रॉफिट जो यहाँ तक का हुआ उसमें से लॉसेस का डिडक्शन करने के बाद आपका जो भी शेयर उसमें से निकलेगा वो आप लेकर के जाएँगे, जैसा नॉर्मल पार्टनरशिप में करते हैं, ये आपके राइट्स हैं। ठीक है, तो कैपिटल प्लस प्रॉफिट शेयरिंग लेकर के जाइए। फॉर्मर पार्टनर और a person entitled to his share, death और इंसॉल्वेंसी के केस में, ये जो लाइन बार बार आती है ना, person entitled to his share, तो समझो डेथ के केस में उसके लीगल हेयर की बात हुई है, इंसॉल्वेंसी के केस में ऑफिशियल रिसीवर की बात हो रही है। Shall not have any right to interfere in the management of LLP. तो जब तक हम कैलकुलेशन करके ये उसको पैसा दे नहीं देते तब तक भी मरने वाले का लीगल हेयर और ऑफिशियल रिसीवर जो है वो फर्म के बिजनेस में इंटरफेयर नहीं करेंगे। भाई सॉरी फर्म बोल रहा हूँ, इसका मतलब एलएलपी के बिजनेस के अंदर कहीं पर भी वो इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, ये आप लोगों को ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है, तो कई बार होता है कि भाई शेयर कैलकुलेट करने करके पेमेंट में टाइम लग रहा है, दो तीन महीने लग गए, इन दो तीन महीनों में उनको लगता है कि भाई ये शेयर तो हमारा है, मतलब हम भी एलएलपी के पार्टनर हो गए, और वो आके एलएलपी के बिजनेस में इंटरफेरेंस करें, तो ये परमिशन बिल्कुल भी ग्रांटेड नहीं है, अपने को ध्यान में रखना है। ठीक है, फिर लेते हैं आज के हमारी क्लास का सेशन का आखिरी point, registration of changes in partners. देखिएगा, हाँ, every partner shall inform the LLP any changes name और address within a period of 15 days. आसान सी बात हो गई, जब भी किसी पार्टनर के एड्रेस में कोई भी चेंज होता है, नेम में चेंज कर रहा है, वो अपने खुद के नाम को बदल रहा है, तो आपको उसके 15 डेज में उसका इंफॉर्मेशन आर ओ, कंपनी को, सॉरी कंपनी भी नहीं, एलएलपी को देना है, बराबर। तो नाम में चेंज हुआ ठीक है, अब तक नाम पर्सन ने रखा हुआ था अपना रावण और चेंज करके अब उसने कर दिया ठीक नहीं लग रहा, राम नाम रख लेते हैं हम, तो आपने अपना नाम चेंज कर दिया खुद का या एड्रेस चेंज किया, तो उसके 15 डेज के अंदर अंदर आप इसका इंफॉर्मेशन जो है वो एलएलपी को करने वाले हैं। और एलएलपी क्या करेगी, जैसे ही आपने उनको इन्फॉर्म किया, the LLP shall, अब बी पॉइंट, ए पॉइंट अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, where there is any change in the name और address of a partner, file a notice with the registrar within 30 days of such change. तो आसान सी बात, पार्टनर के नेम और एड्रेस में चेंज हुआ तो पार्टनर ने एलएलपी को बताया 15 डेज में, और जब एलएलपी को बताया तो वहाँ से 30 डेज में एलएलपी बता देगी आरओसी को। ये सीक्वेंस अपनी काम करेगी। ए वाला पॉइंट अपन पहले ही पढ़ चुके हैं, जब पार्टनर सीज होता है तो 30 डेज में एलएलपी उसका इंफॉर्मेशन आरओसी को करेगी। चलिए जी, अब नोटिस जो आप भेजोगे आरओसी को, बट ऑब्वियस है उस फॉर्म में होगा जो प्रिस्क्राइब है। अभी तक फीस साथ में आपको भेजनी पड़ेगी, ये कोई याद रखने के पॉइंट नहीं है। बट ऑब्वियस जो फॉर्म, जो नोटिस आप भेजोगे उस पर डेजिग्नेटेड पार्टनर के साइन होने चाहिए और ऑथेंटिकेशन भी उस पर सील भी लगानी है तो लगानी पड़ेगी, ठीक है। अगर ये पॉइंट भी कई लोगों को उलझाया, अगर इंफॉर्मेशन नए पार्टनर के आने की है, भाई जो भी चेंज हो रहा है आप हर इंफॉर्मेशन आरओसी को भेज रहे हो, है ना, तो अगर कोई नया पार्टनर, इनकमिंग पार्टनर आ रहा है वहाँ पे, तो उसकी डिटेल तो भेजनी है अपने को। Shall contain a statement by such partner that he consent to becoming a partner, उसका साइन और उसका भी जो भी ऑथेंटिकेशन होना है वो करना है। मतलब भाई पहले से हमारे पास में मान लीजिए हाँ ए बी सी और डी चार लोग थे और ई नया एंटर हो रहा है, तो अपने को आरओसी को बताना पड़ेगा सर नया एंटर हो रहा है, तो उस नए वाले का रिटर्न कंसेंट भी, I am ready to work as a partner in this LLP, वो भी आपको आरओसी को भेजना है साइन करके उसके। ये इस पॉइंट का सिंपल सा मतलब था कि उस नए वाले इनकमिंग वाले का कंसेंट और उसका डिटेल भी आपको रजिस्ट्रार को भेजना है, ठीक है। और अगर किसी भी एलएलपी ने ये सबसेक्शन 2 फॉलो नहीं किया, समझना सर सबसेक्शन 2 कौन सा है, कहीं ऊपर 2 सेक्शन में मत चले जाना, 2 मतलब ये बात हो रही है इस सेकंड पॉइंट की, जो आपको 30 डेज वाली इंफॉर्मेशन एलएलपी को भेजनी थी आरओसी को, वो अगर नहीं भेजी तो हम एलएलपी के अगेंस्ट में प्लस चूँकि लीगल रिक्वायरमेंट थी डेजिग्नेटेड पार्टनर के अगेंस्ट में भी हम पेनल्टी लगाने जा रहे हैं मिनिमम 2000 से लगा के मैक्सिमम 25,000 की। क्लियर? अब सोचो किसी पार्टनर ने ही ये फर्स्ट वाला पॉइंट फॉलो नहीं किया हो, उसका नाम चेंज हो गया, उसका एड्रेस चेंज हो गया, उसने 15 डेज में बताया नहीं एलएलपी को, तो उसके अगेंस्ट में यहाँ पेनल्टी है। किसी पार्टनर ने अगर सबसेक्शन 1 मतलब इस सेक्शन का फर्स्ट वाला जो पॉइंट था 15 डेज में इंफॉर्मेशन वाला, वो अगर फॉलो नहीं किया तो भी उसके अगेंस्ट में 2000 से लगा के 25,000 तक का पेनल्टी है, ठीक है। फिर एक कंफ्यूजन आखिरी में दिमाग में आया कि सर मैं रिटायर होता हूं, मैंने रिटायर होने के बाद में ऊपर जो अपन ने पढ़ा था प्रायर नोटिस थर्टी डेज का एलएलपी को दे दिया, एलएलपी ने वो नोटिस थर्टी डेज में आगे आरओसी को भेजा ही नहीं, तो मेरा लाइबिलिटी तो जब तक आरओसी को भेजोगे नहीं चालू रहेगा, यहां तो फंस गया मैं। वो जानबूझ के भी हो सकता है कि आगे नहीं फॉरवर्ड करें। ऐसे में मुझे एक राइट दिया गया, मुझे खुद को, any person who ceases to be a partner of LLP may himself file with the registrar the notice. मैं क्यों एलएलपी के भरोसे रहूं, लाइबिलिटी तो मेरा चल रहा है, तो मैं खुद ही क्यों ना आरओसी को इन्फॉर्म कर दूं। If he has reasonable cause to believe, अगर मुझे लगता है, ऐसा मुझे बिलीव है कि LLP may not file the notice, ये बाकी के पार्टनर बदमाश ये क्या करेंगे, जानबूझ करके इंफॉर्मेशन आरओसी को नहीं भेजेंगे ताकि मैं वहां पे लाइबल रहता जाऊं, तो उस केस में मैं खुद ही रजिस्ट्रार को भेजूंगा। And in case of such notice filed by a partner, तो पार्टनर खुद ही नोटिस भेज देगा। The registrar shall obtain a confirmation of this effect from LLP unless the LLP has also filed such notice. इसको ऐसे समझो कि यहां जो पार्टनर है हमारा, उसने आरओसी को इन्फॉर्म कर दिया कि सर मैं सीज हो चुका हूं। अब आरओसी इमीडिएटली इसका कंफर्मेशन पहले मांगेगी एलएलपी से। क्या पता है पार्टनर झूठ बोल रहा हो तो एलएलपी से पूछेंगे, ठीक है। हाँ, तब तक अगर एलएलपी का खुद का ही नोटिस भी साथ में पहुंच गया था, भाई थर्टी डेज का टाइमिंग था, उसने भी भेज दिया और हमने भी भेज दिया, तो ऑटोमेटिक कंफर्मेशन हो गया। नहीं तो आरओसी क्या करेगा, एलएलपी से कंफर्मेशन मांगेगा कि भाई तुम्हारे एक बंदा कह रहा है कि वो सीज हो चुका है, तुमने इंफॉर्मेशन क्यों नहीं दी अब तक हमको, बराबर। अब दो बातें होंगी, इसको भी समझो। आखिरी पॉइंट बात कर रहे हैं, अगर एलएलपी की तरफ से आ गया कि सर हम लेट हो गए थे, सॉरी, तीस दिन से ऊपर टाइम निकल भी चुका है, तो पेनल्टी लग जाएगी, और साथ में एलएलपी ने कंफर्म भी कर दिया कि यस सर ये बिल्कुल रिटायर हो गया है, तो हम एंट्री कर देंगे रिटायर हो गया या सीज हो गया। बाई चांस एलएलपी ये जवाब देती है नहीं सर पार्टनर झूठ बोल रहा है, वो यहां से रिजाइन उसने नहीं किया है या सीज नहीं हुआ है, तो फिर आरओसी दोनों पार्टीज को बुलाएगा, सच का पता लगाएगा, फिर जो एक्शन लेना वो लेगा। लेकिन अगर no confirmation is given by the LLP within fifteen days, अब हम हमेशा वेट थोड़ी करेंगे। आरओसी ने एलएलपी को इन्फॉर्म किया कि भाई ये पार्टनर सीज की इंफॉर्मेशन हमारे पास में आई है, आपका क्या रिप्लाई है? फिफ्टीन डेज में भी अगर उनका जवाब नहीं आता है तो रजिस्ट्रार क्या करेगा, shall register the notice made by a person ceasing to be partner under this section. बाकायदा रजिस्ट्रार उसकी एंट्री कर देगा अपनी बुक्स के अंदर एकदम कि हाँ भाई ये पार्टनर इस डेट से हो गया है सीज, उस दिन से उस पर्सन का लायबिलिटी भी हो जाएगा खत्म। तो ये एक फैसिलिटी अपन ने सीज होने वाले को भी दे दी कि आप डायरेक्टली रजिस्ट्रार को बता सकते हो इसके लिए, तो रजिस्ट्रार एक बार एलएलपी से कंफर्मेशन करके उसका एंट्री कर देगा, उस दिन से आप लायबिलिटी से फ्री हो जाओगे, अपने को ध्यान में रखना है, बराबर। तो आज की क्लास में दो बड़े पॉइंट्स हमने रजिस्ट्रेशन इनकॉर्पोरेशन का भी कर लिया, प्लस इनके आपस के रिलेशंस कैसे रहे उस पर भी हमने बात कर ली अच्छे से। तो सीज होने वाला पार्ट आपको ध्यान में रखना है, रिजाइन करते हो रूल क्या, थर्टी डेज का प्रायर नोटिस दीजिए, फिर कंपनी अगले तीस दिन के अंदर जब से आप रिटायर हुए वहां से रिजाइन किया, वहां से थर्टी या जब भी सीज हुए वहां से थर्टी डेज में आरओसी को बता देगी। क्लियर मैटर है। आपके नेम या एड्रेस में चेंज होता है, फिफ्टीन डेज में आप आरओसी को बताइए, सॉरी फिफ्टीन डेज में आप एलएलपी को बताइए, और एलएलपी जो है वो आगे जाकर के कंपनी को उसका इंफॉर्मेशन दे देगा, रजिस्ट्रार को उसका इंफॉर्मेशन दे देगा। इन दिनों मैं कंपनीज एक्ट बहुत पढ़ा रहा हूं मैं, तो दिमाग के अंदर कंपनी है, तो इस पॉइंट को वापस से आप सुन लीजिए। अगर एलएलपी के पार्टनर के नेम के अंदर या एड्रेस में कोई भी चेंज होता है, फिफ्टीन डेज में वो एलएलपी को बताए और एलएलपी वहां से थर्टी डेज के अंदर उसको आरओसी को बता दे। ये अपने को ध्यान में रखना है। नहीं बताया तो पेनल्टीज वगैरह सारा कुछ हमने पढ़ लिया है। Clear cut matter. तो ये हमारी आज की क्लास थी, अच्छे से सुनिएगा, आज के सेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़िएगा। नेक्स्ट क्लास के अंदर आगे के सेक्शंस के ऊपर बात करेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, बस पढ़ाई करते रहिए, तैयारी करते रहिए।